आये दोस्तों mathematics को सीखने के हम आपको सिखाते हैं 5 ट्रिक्स जो टिप्स हैं आप mathematics के किसी भी question को आसानी से solve कर सकते हैं सबसे पहला हमारा टिप्स है कि सबसे पहले आप जाने plus and minus का यह rule क्या है जैसे अगर कोई नंबर दिया हुआ है 2 plus 4 minus 3 plus 8 minus 5 तो यह कैसे किया जाता है तो आपको पता है कि आप जितने plus बाले नंबर हैं पहले उनको देखिए plus का 2 है plus का 4 है plus का 8 है तो इनको जोड लीजिए 4 और 2 6 और 8 14 अब आप minus minus वाले जो नंबर है जितने भी same sign के नंबर होते हैं उनको जोड लिया जाता है चाहें पहुत same sign plus का हो या same sign minus का हो यहाँ भी minus का 3 है यहाँ भी minus का 5 है दोनों minus के same sign है जब same sign होता है जब समान चिन होता है तो उनको जोड लिया जाता है 3 minus का है minus का 5 है तो कितना हो गया minus का 8 लेकिन यहाँ पर चिन वही आएगा जो इनके आगे होता है जैसे minus का 3 minus का 5 तो minus का ही आएगा लेकिन दोनों जुड जाएंगे 8 यहाँ plus का 2 था plus का 4 plus का 8 मतलब सब plus के थे तब भी जुड जाएंगे अगर सब minus के हो तब भी जुड जा 6 अब यहां plus आएगा या minus अब आप देखो इन दोनों में से बड़ा कोन है 8 बड़ा या 14 चो 14 बड़ा है तो sign हमेशा बड़े वाले अंक का आता है तो बड़े वाला अंक क्या है 14 है तो यहां भी plus ही है यह plus का 6 आएगा ऐसे ही अगर 5 minus 7 दिया होता तो यह plus का यह minus का है अब जोनों अलग-अलग जब चिन होते हैं तो उनको गटा दिया जाता है एक plus का वह एक minus का तो गटता है हमेशा गटेगा तो 5 minus 7 आएगा तो 2 अब यहां sign चिन कौन सा आएगा अब यह देखे बड़ा कौन सा है 7 बड़ा है तो 7 का चिन क्या है minus तो हमेशा minus आएगा तो यह तो plus और minus का ट्रिक था और हम आगे देखते हैं गटा और भाग का अब आगे देखते हैं कि यदि plus और plus का गटा होगा plus और minus का गटा होगा minus और minus का गटा होगा माइनस और प्लस का गुणा होगा तो क्या आएगा तो प्लस और प्लस जब समान चिन्न का गुणा होता है तो हांसर हमेसा प्लस आता है जैसे प्लस और प्लस का गुणा होगा तो प्लस आएगा और यहां माइनस और माइनस समान चिन है, समान चिन्नों का गुणा होगा तो हमेशा प्लस आएगा जहां असमान चिन्न प्लस और माइनस का गुणा होगा तो माइनस आएगा या माइनस या प्लस का होगा तब भी माइनस आएगा उधारण के साथ समझ लेते हैं जैसे प्लस का 5 गुणा माइनस का 3 तो आंसर तो 5 तीओ 15 आएगा अब प्लस आएगा या माइनस तो ये प्लस है ये माइनस है वो प्लस और माइनस अगर असमान चिनन है तो हमेशा यहाँ पर माइनस आएगा अगर समान चिनन होते जैसे प्लस का 5 है गुणा प्लस का 5 तो 15 आएगा दोनों में प्लस प्लस है समान चिन ने तो प्लस आएगा चाहे भले माइनस का 3 गुणा माइनस का 3 तो हमेशा 3 तरका 9 आएगा और चिन माइनस माइनस दोनों है इसका मतलब समान चिन पर क्या आता है प्लस आता है असमान चिन पर म माइनस का गुणा और हमने जोड और घटाओ यह हमने देखें अब हम देखते हैं अब हम देखते हैं टिप सेकेंड अगर आप समीकरण को इजली हल कर लेते हैं तो आप किसी भी कोश्चिन को आयाराम से बना सकते हैं तो सबसे पहले अगर हमने बोला x प्लस 9 बरावर अगर दिया हुआ है सपोस 11 तो x की value क्या होगी तो कभी भी याद रखिए कि अगर बरावर से अगर हम इस हमें x की value फाइंड करना है तो याद रखिए हम 9 को इधर ले जाएंगे यहां 9 का चिन क्या है प्लस है जब यह अपना पक्ष मतलब अभी इसका पक् राइट से लेफ्ट जाएगा तो अपना चिन बदल देगा अगर प्लस है तो माइनस हो जाएगा माइनस है तो प्लस हो जाएगा जैसे यहां x प्लस 9 है तो इधर जब 11 के पास जाएगा तो x की जगए अब यह 9 की जगए प्लस 9 की जगए माइनस का ना जाएगा तो x की value क यह पता चलेगा कि इन दोनों में से बड़ा को ने 11 तो 11 का आगे क्या है प्लस है तो इसका मतलब यह प्लस का ही दो आएगा अगर यहां पर दिया हुआ है सपोज 3X प्लस 2 बरावर 2X प्लस 5 तो X की value क्या होगी अभी मैंने हमने बता है था कि जब भी हमारा left end यह right end है जब भी हमारा कोई भी इसमें अंग अपना पक्षी change करेगा तो उनका चिन बदल जाएगा प्लस है तो माइनस हो जाएगा, माइनस है तो प्लस हो जाएगा, गुणा है तो भाग हो जाएगा, और भाग है तो गुणा हो जाएगा, तो अब हम इसमें सबसे पहले देखते हैं, इधर दो X है और ये इधर तीन X है, तो X X वाले को पहले एक तरफ कर लेते हैं, तीन X, अ बेनस हो जाएगा तो अब 3x है यहां पर यह 2x है अगर 3x में से 2x चला जाएगा तो केवल 1x बचेगा बतलब x बचेगा यहां पर 5 में से 2 गया 3 बचा अब प्लस का 3 आएगा क्योंकि 5 बढ़ा है तो यह 3 आए प्लस का अब हम देखते हैं नेक्स्ट टिप्स अब हम देखते हैं कि भिन्नों को कैसे सॉल करते हैं जैसे अगर यहां दिया है 2 बटा 3 प्लस तीन बटा तीन बटा चार अगर दिया हुआ तो इसको हल कैसे करते हैं तो सबसे पहले हम जो इनका ये उपर बाला भाग होता है अंस और नीचे बाला होता है हर मीन्स निमिरेटर एंड डिनोमिनेटर हम इसके हर का लेते हैं LCM LCM मीन्स लासा LCM ले लेते हैं हर का हर क्या है तीन और इसका हर क्या है चार तो हम इसको LCM लेते हैं ऐसे सबसे पहले दो से डिवाइड करेंगे तीन डिवाइड नहीं होगा दो आएगा और ये डिवाइड होगे बनाएगा फिर इसे तीन से डिवाइड करेंगे बनाएगा तो 2 दूनी 4 तियों 2 दूनी 4 तियों 12 आया इनका LCM अब हम LCM को लिख लेते हैं नीचे LCM, अब हम इसको solve करेंगे सबसे पहले इसको solve करने के लिए इसका हर देखेंगे, हर को उठाएंगे और इसको 12 को इसके हर से divide करेंगे तो तीन चौक बारा, चार बार गया, अब हम इस चार को इस दो से गुणा कर देंगे, दो गुणा चार, अब बीच में प्लस है, तो प्लस लगा देंगे, अब हम इसको हल करने के लिए क्या करेंगे, इसका हर उठाएंगे, और जो LCM आया है, इसके हर को, हर से इसको तीन, अब इसको हल कर लेंगे, चार दूनी, आठ हो गया, प्लस तीन तीर का नो हो गया, बटे बारा, ये हो गया, सत्रा बटे बारा, तो ये हमारा आंसर है, हमने क्या किया, सबसे पहले इन दो संख्याओं का LCM लिया, ये LCM हाया बारा, LCM को नीचे लिख लिया, फिर इस को सॉल करने के लिए, इसके हर को, इसके हर से, इस बारा को डिवाइड किया, तो चार बार गया, अब यही चार को हमने, इस दो से मल्टिप्लाई कर दिया, चार दूनी, आठ, सेम काम यहां किया है, इसके हर से, इस बारा को डिवाइड किया, तो तीन बार गया, इस तीन को इसके answer से गुणा कर दिया तीन दिका नो फिर इन दोनों के बीच प्लस लगा था तो जोड लिया और इसको add करने पर answer आये 17 बटे 12 तो ये था हमारा tips तीन जैसे हमने देगा कि हम इनके भिन्नों को कैसे जोड़ते या घटाते हैं अगर यहाँ पर प्लस की जगे माइनस हो जाता तो हम यहाँ प्लस की जगे माइनस कर लेते और हमारा answer मिल जाता तो next tips दिखते हैं अगला tips दिखते हैं अगर कोई हमें भाग दिया जाता है सबोज 20 बटे 25 यहाँ पर भाग 35 बटे 5 इस तरीके से माँ लोग कोई भाग दे दिया जाता है तो इसको हल करने कैसे करते हैं इसको इसली बताग सकते हैं सबसे पहले इनको आपस में हल कर लेते हैं पांच चौग 20 पांच पंजे 25 एकम 5 पांच सत्ते 35 तो यह आता है 4 बटे 5 भाग 7 बटे 1 अगर हम इसमें से इसको रिवर्स का दें जैसे 4 बटे 5 इसको 7 बटा 1 की जगे 1 बटा 7 लिख लें और इनके तो भाग को हम गुणा में बदल देते हैं तो गुणा में चिन्ने लगा दिया अब हम इनका आपस में गुणा कर लेते इसका गुणा कैसे होता है 4 से 1 का गुणा होगा 4 एकम 4 और हर का हर से गुणा होता है 7 बटा 35 अंस का अंस से गुणा होता है और हर का हर से गुणा होता है जैसे अगर हम 3 बटा 2 से 1 बटा 5 का आगर गुणा करें 3 बटा 2 से 1 बटा 5 को गुणा करें तो ऊपर अंस है ये नीचे हर है तो अंस का अंस से होगा 3 एकम 3 और हर का हर से होगा 5 दूनी 10 तो ये हमारा टिप्स नमबर 4 था कि किस तरीके से भिन्नों को गुणा करते हैं और ये इस तरीके से भिन्नों को भाग कर देते हैं अब टिप्स 5 देखते हैं अब देखते हैं 5 ज आठ एक्स प्लस साथ बरावर आप बोला है कि X की वैलू निकालो तो आपको X की वैलू निकालना है तो आप पहले X को एक जगे लेके आईए इधर देखे 2X इधर राइट एंड साइट और लेफट एंड साइट पर है 8X तो इस 2X को जब इधर लाएंगे तो 8X यहाँ 2X प 7 हो जाएगा यह हो जाएगा 6X यह हो जाएगा 12 अब इधर देखिए 6 और X का आपस में गुणा हो रहा है मतलब यह गुणा हो रहा है तो जब 6 इधर जाएगा तो गुणा को भाग में बदल दिया जाता है जब पच्छांतर होता है लेफ्ट एंड से राइट है राइट इधर लेफ्ट तो यहां गुणा हो रहा है तो X इधर किस में जाएगा यह 6 12 बटे 6 हो जाएगा इधर भाग में चला जाएगा इधर गुणा हो रहा है अगर यहां भाग में चला जाता है चे दुनी 12 X की value 2 आगई कहने का मतलब है कि जब भी पच्छांतर होता है तो जो divide хight में होता है भाग में होता है वो गुणा में बढ़ जाता है और ब्लस का माइनस हो जाता है और माइनस का बलस हो जाता है पच्छांतर जब जब करते सिखने के 5्टिक्स पते हैं ज्यादा से ज़्यादा लाइक और कमेंट कीजिए और बताइए वीडियो आपको कैसा लगा थैंक